बॉलिवुड एक्टर सुश्यां सिंग राजपूत की संदिक्त मौत के बाद चल रही हाई प्रोफाइल जाच में हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं इस जाच में बॉलिवुड के ड्रक्स कारुबार के साथ तार जोड़े होने का एंगल भी सामने आया है ऐसे में CBI के साथ नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो भी चांच में सक्री हो गया है रियाज चक्रवर्ती के बाद दीपिका पाधकोर सारा अली खान रकुल प्रीत कौर जैसे कई मशूर सेलब्रीडी से ड्रक्स के इस्तिमाल और खरीत फरोक्त को लेकर पूछतास चल रही है आज हम आपको बताएंगे कि ड्रक्स का इस्तिमाल करने या उसे रखने के लिए दोशी पाए जाने पर कानूरन क्या सजा हो सकती है भारत में ड्रक्स संबन्धी मामलों के लिए नारकोटिक्स ड्रक्स एंड साइकोट्रॉप क्अच्व सबस्टेंस एक्ट यानि NDPS एक्ट 1905 और NDPS एक्ट 1988 दो मुख्य कानून है इन दोनों कानून के मुताविक नार्कोटिक्स, ड्रक्स या फिर किसी भी नियंत्रित, क्यामिकल या साइको ट्रॉपिक पदार्थ का उत्पादन, पजेशन, बिक्री, खरीदी, व्यापार, आयात, निर्यात और इस्तिमाल करने पर प्रतिवंद है केवल मेडिकल या व्यज्यानिक उप्योग के लिए विश्यस मंजूरियों के बाद ये संभाव हो सकता है भारस सरकार दोरा लगाएगा इस प्रतिवंद को तोड़ने पर व्यक्ति के खिलाव सर्च, कूर्की और गिरफतारी का अधिकार भी NDPS Act देता है ऐसे मामलों में जाच एजनसी निजी असावजनिक इस्थानों पर कारवाई कर सकती है हमारे देश के समिधार में आर्टिकल 47 के तहट भी राजिको ड्रक्स नियंतरन रोक्ताम के लिए शक्ति मिली है वर्तमान कानून के तहट ड्रक्स के नियंतरन के लिए तीन श्रेडियों में ड्रक्स की चर्चा की गई है पहले LSD, मेत जैसे साइको ट्रॉपिक पदार्थों की श्रेडी है दूसरी चरस गांजी अफीम जैसी नार्कोटिक्स ड्रक्स और तीसरी श्रेडी, मिश्रन वाले केमिकल पदार्थों की यह जिसे कंच्रोल्ड सुस्टेंस कहते है कोकीन गांजा समेच सवा 200 से जादा ऐसे साइको ट्रॉपिक और ड्रक्स की सूची है जो NDPS Act के तहट प्रतिबंदित है ऐसे में इनमें से किसी भी मिश्रन को अगर आप अपने पास रखते हैं या इस्तमाल करते हैं या किसी तरह से इसका व्यापार करते हैं तो आप सरकार दॉलार लगाए गए प्रतिबंद को तोड़ते हैं NDPS Act के तहट एक किलो से कम तक ड्रक्स रखने को वेबसाइक नहीं माना चाता निजी इस्तमाल के लिहाज से ड्रक्स मिलने पर आरोपी को 10 साल तक की कैद जबकि कमर्शियल मातर में ड्रक्स रखने पर 20 साल तक की सक्त कैद का प्रावधान है